हेलो एंड welcome, मेरा नाम है मनोज और आप देख रहे हैं वाईटी मनोज कुमार। फ्रेंड्स, आज की इस टॉपिक में हम बात करेंगे मेक इन इंडिया और मेड इन इंडिया के तहत न्यू प्रोजेक्ट जो कि पहले चरणों में शुरू हो चुका है। जी हाँ फ्रेंड्स, आप बिल्कुल सही और सटीक सुन रहे हो। खबरों के मुताबिक यदि मैं बात करूँ फ्रेंड्स, यहाँ पर समुद्री महामार्ग PM Modi देने जा रहे हैं बड़े सौगात देश की जनता के लिए। जहाँ फ्रेंड्स, आप बिल्कुल सही सुन रहे हो, जो कि यहाँ पर रोजगार की बड़े रास्ता हो सकता है। यदि मैं यहाँ पर बात करूँ फ्रेंड्स, कुल 701 किलोमीटर लंबा करीब पचपन हज़ार करोड़ की लागत में न्यू अपडेट सामने आ रहा है। जहाँ तक हम बात करेंगे, पहले चरणों में 520 किलोमीटर एक्सप्रेस की उद्घाटन हो गया है, जहाँ पर इंडियन लॉन्ग एक्सप्रेस की हम बात करेंगे, महाराष्ट्र की 11 जिले से होकर गुजरात से होकर ये एक्सप्रेस आगे बढ़ सकता है। आइए जानते हैं आखिरकार क्या है अपडेट, इस हिसाब से लोगों को कैसे रोजगार मिल सकता है। यदि हम बात करेंगे पर्टिकुलर स्टेट की तो इसके पीछे क्या कारण है। यदि हम बात करेंगे हमारे देश भारत की, मेक इन इंडिया प्रोजेक्ट और मेड इन इंडिया प्रोजेक्ट काफ़ी हद तक सही मायने में आगे चल रहा है। यदि मैं बात करूं फ्रेंड्स, हाल ही में जो न्यू अपडेट सामने आया है फ्रेंड्स, कुल 701 किलोमीटर लंबा करीब पचपन हज़ार करोड़ की लागत में पहले ही चरण में 520 किलोमीटर एक्सप्रेस की उद्घाटन PM Modi ने हाल ही में किए हैं। आइए जानते हैं इसके अंदर क्या अपडेट है, साथ ही साथ जानने की कोशिश करते हैं आगे जाकर ये लोगों को कैसे बड़ा फायदा हो सकता है। तो फ्रेंड्स, जैसे कि हम बात कर रहे थे, 701 किलोमीटर लंबी समुद्री महामार्ग का उद्घाटन सीएम शिंदे ने बताया germany autobahn से बेहतर हो सकता है। महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे की कहा है, समुद्री महामार्ग या Nagpur Mumbai super communication express परियोजना german autobahn से बेहतर साबित होगी। इसमें क्या अपडेट रहेगा, आइए जानने की कोशिश करते हैं। देश की सबसे बड़े एक्सप्रेस के रूप में महाराष्ट्र की समुद्री महामार्ग की सौगात मिली है। इस मौके पर महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे ने कहा है कि समुद्री महामार्ग या Nagpur Mumbai super communication express परियोजना german autobahn से बेहतर साबित होगा। PM Modi के द्वारा उद्घाटन किया गए इस महामार्ग की पहले चरण में शिवसेना की संस्थापक बाल साहेब ठाकरे ने नाम पर एक्सप्रेस परियोजना नागपुर और शिरडी के 520 किलोमीटर की दूरी तय हो सकता है और यहाँ पर ये बीस, पाँच सौ बीस किलोमीटर की दूरी तय जुड़ेगी। 701 किलोमीटर लंबे समुद्री महामार्ग भारत का सबसे लंबा एक्सप्रेस में एक है, जो कि महाराष्ट्र की 10 से 11 जिले और अमरावती, औरंगाबाद और नासिक प्रमुख शहर क्षेत्र होकर गुजरात में एक्सप्रेस भी आसपास में 14 अन्य जिला की कार्रवाई के बेहतर बनाने में मदद कर सकते हैं। इस प्रकार यदि हम बात करेंगे विदर्भ, मराठवाड़ा और उत्तरी महाराष्ट्र के क्षेत्र सहित राज्य की लगभग 26 जिला के विकास और मदद मिल सकता है और यहाँ पर लोगों को रोजगार भी मिल सकता है। यदि हम बात करेंगे यहाँ पर बाल साहेब ठाकरे ने एकनाथ शिंदे और उद्घाटन के मौके पर यह हिंदुस्तान की सम्राट बालगोपाल ठाकरे महाराष्ट्र समृद्धि महामार्ग german की autobahn से बेहतर साबित हो सकता है। ये कैसे बेहतर साबित होगा, यदि हम बात करेंगे महाराष्ट्र के विकास में ये एक गेम चेंजर हो सकते हैं, ये भी बताया गया। यदि हम बात करेंगे समुद्री महामार्ग की दिल्ली मुंबई एक्सप्रेस जवाहरलाल नेहरू पोर्ट से लेकर अजंता एलोरा की गुफाएं भी आप यहाँ पर देख सकते हैं। शिरडी जाने के तहत बेरोल और लाहौर जैसे अन्य दर्शनीय स्थानों पर लोग जब जाएंगे तो इस समृद्धि का आगे अपडेट रह सकता है। महामार्ग महाराष्ट्र आर्थिक विकास के एक समूह बढ़ावा देने में एक चरम सीमा पर आगे बढ़ चुका है। यदि मैं बात करूं, कार्यक्रम में बोलते हुए PM Modi कहा है कि आज उद्घाटन की इस अवसर पर महाराष्ट्र की विकास के एक न्यू दिशा होगी। उन्होंने ये भी कहा कि आज पहली बार देश की ऐसे सरकार जिसे इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट पर बढ़ावा दिया गया, साथ ही साथ इस बुनियादी पर सरकार ने खड़ा उतरा Make in India और Made in India project पर काम करके। टॉपिक आपको कैसा लगा जरूर कमेंट बॉक्स में मेंशन कीजिएगा। ऐसे ही तमाम काम के खबरें के लिए आप हमारी चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं।